Supreme court का ऐतिहासिक फैसला आ चुका है cheque bounce को लेके। अब कुछ लोगों के ऊपर cheque bounce का केस कभी भी नहीं लगेगा। अगर आप भी किसी के ऊपर cheque bounce का केस लगवाना चाहते हैं तब ऐसे लोगों के ऊपर अब आप cheque bounce का केस नहीं लगवा सकेंगे जो अभी मैं आपको बताने वाला हूं। या फिर अगर आपके ऊपर किसी ने cheque bounce का केस लगाया है और आपका नाम ऐसी लिस्ट में शामिल है तब वो cheque bounce का केस आपके ऊपर से हट जाएगा, आप उस केस को हटवा सकेंगे, आप भाग्यशाली कहलाएंगे। देखिए अब cheque bounce का केस किस किस के ऊपर नहीं लगेगा। पहली चीज तो अगर कोई फर्म है भाई और फर्म के नाम पे अगर कोई चेक काट के देता है और अगर उस फर्म में दूसरे पार्टनर भी हैं, जैसे किसी फर्म के अंदर एक पार्टनर, दो पार्टनर, तीन पार्टनर, चार पार्टनर है और दूसरे पार्टनर की नॉलेज में अगर ऐसा चेक नहीं है तब उन पार्टनर के ऊपर अब हम cheque bounce का केस नहीं लगवा सकेंगे। या फिर दूसरी चीज बता दी, अगर कोई फर्म का कोई पार्टनर है और वो जो दूसरा पार्टनर था वो सिर्फ गारंटर बना था, तब उस गारंटर के ऊपर भी हम क्या नहीं लगवा सकेंगे, अब कोई भी cheque bounce का केस नहीं लगा सकेंगे। तो अगर आप ऐसे किसी फर्म के कोई पार्टनर हैं और आपकी नॉलेज में ऐसा चेक नहीं था कि किसी मेरे किसी पार्टनर ने ऐसा चेक काट के दिया है, तब दूसरे पार्टनर के ऊपर कभी भी cheque bounce का केस नहीं लगेगा, ये Supreme Court की जजमेंट कहती है। या फिर अगर आप किसी के गारंटर बने हैं तब गारंटर के ऊपर भी cheque bounce का केस नहीं लगेगा। तीसरी चीज, अगर किसी ने खाली चेक दिया है और वो खाली चेक दिया था एज ए सिक्योरिटी के रूप में, सुरक्षा के रूप में, भाई जैसे हम दे देते हैं ना कि ले मेरे से पैसा उधार ले ले, मेरे से माल उधार ले ले, और अगर तेरे को मेरे पे विश्वास नहीं है ना तो तू ये चेक लगा देना। वो जो चेक दिया होता है ना, वो खाली चेक जो हम देते हैं वो देते हैं हम सुरक्षा के लिए, एक गारंटी के लिए कि तू मेरे ऊपर भरोसा करे। और अगर वो कल को सामने वाला अगर पैसा नहीं लौटाता है और वो जो चेक सिर्फ सिक्योरिटी के लिए दिया गया था, गारंटी के लिए दिया गया था, अगर उसको जाके बैंक में लगा देगा और फिर उसके खाते में अगर पैसा नहीं मिला तब वो फिर क्या हो जाएगा, cheque bounce हो जाएगा, तब वो cheque bounce का केस नहीं बनेगा। अगर चेक जो है सुरक्षा के रूप में दिया गया था, अगर आपके पास में भी ऐसा चेक है किसी ने गारंटी के रूप में दिया हुआ है और आप अगर उसको लगाते भी हैं और cheque bounce हो जाता है तब आप उस पार्टी के ऊपर केस नहीं कर सकेंगे cheque bounce का। ये Supreme Court की जजमेंट कहती है भाई, ठीक है। तो Supreme Court की जजमेंट ने एक ऐतिहासिक फैसला इसके ऊपर लिया। इससे अगली चीज, जब भी आप किसी को cheque bounce की अगर आपको नॉलेज मिलती है कि हाँ ये cheque bounce हो गया है, तब सामने वाले को एक नोटिस देना पड़ता है। अगर वो बिना नोटिस आए, अगर आपके ऊपर कोई केस होता है बिना नोटिस, अगर 30 दिन के अंदर अंदर आपके पास में कोई नोटिस नहीं आता है, बिना नोटिस अगर किसी ने आपके ऊपर cheque bounce का केस लगाया है तो वो cheque bounce का केस हट जाएगा। तो ऐसे व्यक्तियों के ऊपर cheque bounce का केस अब नहीं लगेगा। कैसे? अगर कोई पार्टनर है फर्म का जिसकी नॉलेज में नहीं था, या फिर अगर कोई पार्टनर गारंटर के रूप में वहां पे था, तो फिर उसके ऊपर भी cheque bounce का केस नहीं लगेगा। और अगर आप खाली चेक किसी को देते हैं कि ले भैया भरोसा ना हो तो चेक ले ले, तब ऐसे में फिर cheque bounce का केस नहीं बनेगा। और अगर 30 दिन के अंदर नोटिस नहीं दिया, बिना नोटिस दिए चेक लगा दिया, तो फिर वो cheque bounce का केस नहीं लगेगा। तो ये Supreme Court की जजमेंट कहती है, इनका एक ऐतिहासिक फैसला। इसके अलावा और सारी बात, बहुत सारी बातें, लेकिन भाई यहां तक कि अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है ना, प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लें भाई। आगे ऐसी वीडियो अगर आपको चाहिए प्लीज इसको एक शेयर हमारे लिए भी, और नहीं अच्छी लगी तो इसको डिसलाइक कर लें, ठीक है। हो, अगली बात बता दी, अगर cheque bounce हुआ है और cheque bounce से होने के बाद या फिर जिस दिन चेक कटा था और चेक के ऊपर अगर आपने डेट मेंशन कर रखी है, उस डेट के छह महीने तक अगर वो चेक नहीं लगाया जाता है, छह महीने के बाद अगर किसी ने चेक लगाया है तो वो cheque bounce का केस नहीं बनेगा जी। ऐसे व्यक्ति के ऊपर आप cheque bounce का केस नहीं लगवा सकेंगे। इसके अलावा फिर एक बात बता दी कि अगर जिसने भी आपको चेक से पेमेंट करने का वादा किया है कि मैं आपको चेक से पेमेंट कर दूंगा और उसने टाइम पे पेमेंट नहीं किया और आप जाके फिर क्या करोगे, बैंक में जाके चेक लगा दोगे, चेक जाके फिर बाउंस हो जाएगा। लेकिन अगर उस इंसान ने आपको एक भी पैसा दिया था या फिर आपने किसी को एक पैसा भी दे दिया था, मान के चलते हैं आपका दस हजार रुपए का मामला था, आपने उसको हजार रुपए गूगल पे कर दिए, पर जो चेक था वो था दस हजार रुपए का। अब वो तो चेक दस हजार रुपए का ही लगाएगा और वो चेक हो गया बाउंस। तो ऐसे में जो cheque bounce हो जाता है तो जिसने वो पैसे दिए थे, जिसका वो चेक था, उसके ऊपर cheque bounce का केस नहीं लगेगा जी। ये भी Supreme Court की जजमेंट कहती है। तो ऐसे इंसानों के ऊपर आप cheque bounce का केस नहीं लगा सकेंगे। यहाँ पे कोर्ट का मानना है कि अगर ऐसा cheque bounce हुआ है पर सामने वाले ने आपको कुछ पेमेंट दे दी है, चाहे वो कुछ पेमेंट कैश दी है या फिर आपने वो कुछ पेमेंट जो है वो गूगल पे की है, फोन पे की है, चेक तो था दस हजार का, अब बंदे को देने हैं नौ हजार, तो दस हजार क्यों ले रहा है भाई, दस हजार का चेक लगा ही क्यों रहा है? तो अगर वो कुछ पैसे दे चुका है तो ऐसे में बहुत सारे लोग है ना ये ट्रिक भी लगा लेते हैं अपने cheque bounce के केस से बचने के लिए। उनको पता है हमारा cheque bounce तो होने वाला है, पर उन्होंने क्या किया, कुछ पैसे उसके गूगल पे डाल दिए, दो सौ रुपए भी डाल देंगे ना तब भी बात बन जाएगी। ये cheque bounce से केस के बचने के लिए कुछ रास्ते ऐसे अपनाए जाते हैं। अब सामने वाला उस चेक को लगा ही नहीं सकता क्योंकि जितनी पेमेंट वो ले रहा है उतनी तो उसकी बनती नहीं है, इतने तो बंदा नगद भी दे चुका है। तो ऐसे बंदे के ऊपर cheque bounce का केस नहीं बनेगा। इससे अगली बात बता दी और सबसे जरूरी चीज, Supreme Court का इसके लिए भी एक ऐतिहासिक फैसला आया है। ये आया है कि अगर आपके बीच में सुलह समझौता हो जाता है किसी बात को लेके, आपके लेन देन को लेके, उसके बाद फिर cheque bounce का केस अगर आप लगाते हो तो cheque bounce का केस नहीं होगा जी, ऐसा केस फिर नहीं ऐड किया जाएगा। ठीक है, तो अगर आपके साथ में ऐसा हो रहा है, आप भी ऐसे फंस चुके हैं, या फिर अगर आप किसी के ऊपर केस करना चाहते हैं तो ऐसे व्यक्ति के ऊपर अब आप केस नहीं कर सकेंगे। और अगर आपके ऊपर कोई केस कर रहा है तो, या फिर किसी ने लगवा रखा है और ऐसी चीज आपके साथ में हो रही है, तब आप उस केस से निकल सकते हो, वो केस नहीं बनेगा। कौन सी कौन सी बातें होती हैं, इन सारी बातों को आप लिख सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगर आपके बीच में सुलह समझौता हो चुका है उसके बाद फिर cheque bounce का केस नहीं बनेगा। या फिर अगर आपने कुछ पेमेंट उसको दे दी है और जो पेमेंट आपने दिया ना उसका आप रिकॉर्ड रख सकते हो, रखने के बाद फिर वो cheque bounce का केस लगा ही नहीं सकेगा, वो केस हट जाएगा। और उसके बाद अगर बिना परमिशन के वो क्या करता है, बिना तीस दिन के नोटिस दिए आपको क्या करेगा, अगर cheque bounce का केस लगाता है वो cheque bounce का केस नहीं लगेगा। और अगर वो चेक की डेट से छह महीने के बाद अगर चेक लगाता है तो वो चेक मान्य नहीं होगा, ना वो cheque bounce का केस बनेगा।
अगर आपने सिक्योरिटी के रूप में चेक दिया है तब भी वो cheque bounce का केस नहीं बनेगा, और अगर आप गारंटर बने तो गारंटर के ऊपर भी कोई केस नहीं लगेगा, और अगर आप ऐसी फर्म के पार्टनर तो पार्टनर के ऊपर भी कोई केस नहीं बनेगा। तो ऐसे लोगों के ऊपर cheque bounce का केस अब नहीं लगने वाला है भाई। तो ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे ऐसी जानकारी लेने के लिए लाइक कर लीजिए, नहीं अच्छी लगी इसको डिसलाइक कर लीजिए। किसी भी और टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट करके आप हमको बता सकते हैं। अगर हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमारे संपर्क सूत्र आपको मिल जाएंगे। इंस्टाग्राम की आईडी मिल जाएगी, व्हाट्सअप भी मिल जाएगा, व्हाट्सअप ग्रुप भी मिल जाएगा। कहीं पे मैसेज, कहीं पे भी अगर आप हमसे बात करते हो तो सिर्फ मैसेज कर दीजिए, कॉल मत करिएगा। मैसेज करोगे जल्दी रिप्लाई मिलेगा। तो किसी और टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाहिए तो प्लीज सुजेस्ट करें, और आपका इनके बारे में क्या राय है, ये सही हुआ या फिर नहीं हुआ, ये नहीं होना था या क्या बात नहीं होनी थी। देखो भाई, जिसका पैसा मर जाता है ना उसको दर्द होता है। बहुत सारे लोग ऐसा काम कर देते हैं। आज भी मेरे पास ऐसे अभी डलवाऊंगा, नोटिस डलवाऊंगा कुछ लोगों के पास में अभी इस क्लास के बाद ही। तो जो लोग पहले तो अपना हाथ पैर जोड़ के छोटा सा मुंह लेके आते हैं, भाई पैसा दे दो, पैसा दे दो, पैसा दे दो, यार यकीन ना हो तो चेक ले लो, ये ले लो, वो ले लो, और फिर बाद में ना पैसा मिलता है, फिर cheque bounce का केस चलता रहता है। तो जिसने पैसा दिया उसको बहुत बड़ा दुख होता है, और सबसे बड़ा दुख होता है कि उसका भरोसा टूट जाता है। और ऐसा भरोसा टूटने के बाद फिर इंसान भाई अपना क्या करेगा, जान से मारने की भी धमकी भी दे देता है फोन पे। अब सामने वाला जाके बोल देगा मेरे को तो जान से मारने की धमकी दे रहा है। जिसने पैसा लिया है ना भाई, या फिर जिसने माल लिया, वो भगवान बन जाता है, वो फिर दर्शन नहीं देता है, आपके ना फोन उठाता है। अब आप लोग उसके घर पे जाते हो, ठीक है, तब भी एक क्राइम है। आप उसको फोन करके कहो वो भी एक क्राइम है। तो ऐसे में बंदा करे तो करे क्या, और ऐसे लोगों के ऊपर हम मुकदमा दर्ज नहीं करवा सकेंगे, अब और समस्या होगी। तो पैसा देना एक आसान है, पर वापस लेना बहुत ही बड़ा, बहुत ही बड़ी मशक्कत लगती है। लेकिन अगर आपका पैसा फंस चुका है, आप उस पैसे को लीगली रूप से निकलवाना चाहते हैं तो उसका भी एक प्रोसेस होता है। अभी मैं इस क्लास के बाद में 3 लोगों को नोटिस भेजने वाला हूँ। ऐसे उधार पैसा दिया था तो उस पैसे को हमको कैसे वापस निकलवाना है, और चलो उसके लिए मैं आपको एक वीडियो बना के दे दूंगा, प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि कैसे हम उसको नोटिस भेजते हैं, कैसे उससे पैसा निकलवाते हैं और पूरे प्रोसेस में कितना टाइम लगता है। और अगर आप ऐसी जानकारी लेना भी चाहते हैं उस टाइम से पहले तो आप मेरे को कमेंट करते हैं, मैं आपको वीडियो बना के दे दूंगा कि लीगली रूप से आप किसी से अपना पैसा कैसे निकलवा सकते हैं। तो ये कंटेंट अगर आपको अच्छा लगा तो thank you, thank you my dear. किसी भी टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाहिए तो जरूर कमेंट कर दें। Thank you भाई।